हलो दोस्तों नमस्ते सरोज की किछिन में आपका स्वागत है आज हम फटापट से हरी मिर्ची का अचार बनाएंगे यह अचार इतना टेस्टी होता है कि जो देखेगा उसी का खाने का मानोगा हरी मिर्च का तीखा और चटपटा अचार थाली में वो तो थाली की रोनक चलिए दोस्तों चटपटा हरी मिर्च का अचार बनाना शुरू करते हैं यह हमने थाइसोग्राम हरी मिर्ची लिए थोड़ी लंबी और मोटी वाली है यह मेडियम मोटी वाली बेराइटी की है यह बहुत ज्यादा तीखी वाली नहीं होती है और आपको एकदम डार्क कलर की मेडियम मिर्ची लेनी है हलके कलर की मिर्ची नहीं लेनी है उनका आचार जल्दी खराब हो जाता है इस तरह की अच्छी पकी हुई मिर्च होनी चाहिए और आचार में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है इन मिर्चियों को हम सबसे पहले डंटला डालेंगे मिर्ची को अच्छे से धोकर पंखे के नीचे शुका लें या एक-एक करके कपड़े से साप कर लें या आप इनने धूप में भी सुका सकते हो यानि की इन में पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए मिर्ची कर डंटन तोड कर अब हम इन मिर्चियों को बीच में से दोब चावर से अंदर तक चला जाएगा तो सारी मिर्चियों को मैंने ऐसे काट लिया है काटने बाद इन मिर्चियों में से हलके से बीज निकाल दियें जिससे आचार ज्यादा तीखा नहीं बने तो आप भी इस तरह नहीं निकालें और इसमें डाल देंगे एक चमच भरकर नमक और साथ ही डाल देंगे एक छोटी चमच हल्दी पाउडर और अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन्हें धकन से डख देंगे और कम से कम दो गंटे के लिए डख कर रख देंगे आपके पास समय है तो आप पूरी रात भी रख सकते हो मैं इन्हें 2 गंटे के लिए डख कर रख रही हो हमारी मिर्चियों को रखे हुए दो गंटे हो गए इनमें थोड़ा सा पानी आ गया है इसको हम निकाल देंगे हमारी अच्छी सी सुखी मिर्ची थी इनमें नमक और हल्दी डाला उससे हलका सा पानी देल बेज हो गया है इस पानी को हम हटा देंगे और मिर्चियों को एक चोड़े बर्थन में डाल कर सुखा लेंगे आप दूप में सुखा सकते हैं या पंखे के नीचे भी रख सकते हैं आदा गंटे के लिए ऐसा करने से मिर्चियों के अचार की सेल्फ लाइप बढ़ जाती है दो छोटी चमच अजवाइन के लिए है और दो छोटी चमच जीरा लिया है साबोत वाला और एक छोटी चमच मेथी दाना लिया है और यहाँ पर तिन छोटी चमच के करीब पिली सर्सों भी लिया है आप काली पिली कोई सी भी सर्सों ले सकते हो और ये लिए कलोंजी आप कलोंजी डालना चाहें तो डालें पर ना इसको इसकिप कर सकते हैं इस से अचार में कोई ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा आदा चोटी चमच हल्दी पाउडर लिया है हमने लिए कश्मिरी लाल मिर्च दो चमच अच्छे से कलर के लिए साथ में लिया है काला नमक क्योंकि सा जादा नमक भी ढाल लीजिएगा लाल मिर्च नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसके भी कर सकते हो अब हम मसालों को हलका सा ड्राइ रोस्ट कर लेंगे मसालों को मीडियम टू लोफ लेम पर हलका सा रोस्ट करना है यहां पर हमने एक पैन ले लिया है पैन में हम डाल अजवाइन और साथ ही डालेंगे जीरा और मेथी दाना इनको हलका सा रोस्ट करेंगे इनको बहुत ज्यादा नहीं पूर्णा है इस तरह से हाथ लगाएं तो हलके से गरम हो इतना ही पूर्णा है अब हम इसमें डाल देंगे कलोंजी इसे मगरिला भी कहा जाता है इसे बह अब हम कर देंगे गैस का फ्लेंट और आप इसमें डाल देंगे फीली सरसों और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब यह इन मसालों के साथ अपने आपी बुण जाएगी अब देख रहे हैं हमारे मसाले अच्छे से बुन गए इन में से अच्छी सी खुशबू भी आ जल्दी से ठंडे मिसाले थंडे गरम इसी पैन में मूं झालर hub निवल्य तक हमे तुर्स जाएं जरू उधुत बनेगा हमें चाहिए और आपका चार साल्वेत चले इसके लिए चाहिए हमें फिट करी तो ये कैसे डालनी है कितनी डालनी है पर कब डालनी है ये मैं आपको बताऊंगी तो पहले यहाँ पर गरम कर लेते हैं तेल तो तेल इतना गरम करना है कि इसमें हलकी सी दुवा ना आने लग जाए बहुत ज़्यादा दुवा नहीं आनी चाहिए और ज़्यादा खौलता हुआ तेल गरम नहीं करना है, ज़्यादा खौलता हुआ तेल गरम करते हैं, तो तेल का टेस्ट खतम हो जाता है, हमने गेस का फ्लेम बंद कर दिया है तक तक हम हमारी मसालों को चेक कर लेंगे ज़र हमारी मसाले भी ठंडे हो गए अब उनको हम ग्राइंड कर लेंगे हमने यहाँ पर एक मिक्सर जाल ले लिया है इसमें सभी मसालों को डाल देंगे और इनका बारिक पाउडर नहीं बनाएंगे दरदरा सा इनको पीस लेंगे आप देखिए है हमने मसलों को पीस लिया है मैं आपको नजदीक से दिखा देती हूँ कि पाउडर नहीं बनाना है हलका सा दरदरा ही मैंने रखा है दरदरा रखेंगे तो ही अच्छा टेस्ट आएगा यहां पर हमने चुटकी पर हिंग ले लिए और थोड़ी सी फिट करी ले लिए अब हम इसे कैसे डालेंगे यह मेरे आपको बताती हूँ तो हम साइड में रख देंगे इधर हमारा ओल भी ठंडा हो गया है अब इसमें डाल देंगे हेंग और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे तेल हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है तेल जब अच्छे से ठंडा हो जाए तब इसमें डालीए फिट करी तो दोस्तों फिट करी कित प्रड़ी हो इस तरह से तो आप आदी चुटकी और दाल दें अगर बढ़ी चुटकी है तो पिलीज एक ही चुटकी डाल दिएगा ज्यादा फिटकरी नहीं डालनी है और अब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे तेल में फिटकरी डाली है तो ये दवाई का काम करेगी क्यों देखिए मिर्ची हमारी सूप गई है मिर्ची का मौश्चर खतम हो गया है अब इन मिर्चियों को हम 40 इभाउल में डाल लिया है अब मिर्चियों में डाल देंगे थंडा तेल जो तेल बनाया है हीम परफिट करी का उसे थंडा होने पर डालिएगा नहीं तो वड़ड़ हो जाएगी उसमें मोईस्चर आ जाएगा और मिर्चिया भी मोईस्चर पकड़ लेंगी और फिर मिर्च खराब हो सकती हैं तो आप पूरी ट्रिक और टिप्स को फॉलो कीजिएगा दोस्तों पूरा एक्सिपेरिमेंट करने के बाद मैं आपके साथ कोई वीडियो शेयर करती हूँ तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और कोमेंट्स करके भी बताईएगा आप एकदम अच्छे से मिक्स करना है तेल के अंदर मिर्चिया अच्छे से मिक्स हो जाएं तब हम इसमें डाल देंगे प्रैं नमक भी डाल लें लेकिन कले नमक का टेस्ट अच्छा आएगा अब डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर ये ऑप्शनल है क्योंकि हम हल्दी पहले भी डाल चुके हैं परन्तु पानी के साथ हल्दी और नमक निकल गया था इस वज़े से थोड़ी सी हल्दी और डाल करेंगे इस बात का अपने को द्यान रखना है दो चमच के करीब कश्मेरी लाल मिर्च इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है रेड चिली पाउडर सिर्फ कलर के लिए होती है तीखे पन के लिए नहीं होती है अब खटे पन के लिए मैंने डाल दिया है हम चूर पाउडर एक कोई पेजर्बेटिब नहीं डालते हैं तो सिर्का डालने की जरूरत नहीं है सिर्का डालने से आपका आचार खराब नहीं होता है यह एक ऑप्सनल है आप चाहें तो सिर्का भी डाल सकते हैं नमक कम लग रहा है इसलिए थोड़ा सा साधा नमक और डाल देंगे क्योंकि हम आपने मिर्ची का पानी फैक दिया था पानी के साथ नमक भी थोड़ा चला गया है इसलिए थोड़ा सा नमक डाल दीजिए और आपको इसे अच्छे से मिक्स कर देना है तो मैंने फिटकरी किट्रिक आपको बताईए इससे बरसाद के मौसम में भी अचार कभी खराब नहीं ह और इस अचार को दूप में सुखाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आचार बनाकर सीधे कंटेनर में डाल लीजिए आचार बनाना बहुत ही आसान होता है परन्तु इससे स्टूर करना मुश्किल है आपका आचार खराब ना हो उसके लिए आप कोशिश कीजिएगा कि एट डबे में भर कर रखें कंटेनर को दो कर पहुंच कर दूप में सुखा कर लीजिएगा कंटेनर प्लास्टिक का हो चीनी मिटी का हो या कोई काच का भी ले सकते हो परन्तु एकदम सुखा हुआ होना चाहिए मिर्च को कंटेनर में डाल कर दबा दें ताकि तेल मिर्ची के उपर आ जाएगा और मिर्ची के साथ रहेगा नीचे नहीं बैठेगा देखिए कंटेनर को बहुत ज्यादा नहीं भरेंगे क्योंकि जैसे ही मिर्चिया नरव होंगी तो तेलू उपर आ जाएगा इस तरह से आप वीडियो को फोलो करेंगे आपका आचार भी कभी खराब नहीं होगा और भी पहले मिर्ची के अचार के वीडियो डाले हुए हैं आप सब लोगों ने पसंद किये आपके लिए धन्यवाद उन वीडियों की लिंक नीचे डाल दूंगी तो दोस्तों मिलती हूं एक नई रेसिपी के वीडियो के साथ धन्यवाद